नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग। आज हम इस वीडियो में रिमाइंडर वाला जो हमने कंसेप्ट पढ़ा नंबर सिस्टम में लास्ट वीडियो में, उसी के ऊपर क्वेश्चन प्रैक्टिस है। फटाफट देख लेते हैं, पाँच क्वेश्चन है। सबसे पहला क्वेश्चन है द एक्सप्रेशन, ये वैल्यू है हमारी फाइव टू एन, फाइव की पावर टू एन माइनस में टू की power three n has a factor. इसका कौन सा एक फैक्टर है भैया जो इसको डिवाइड करेगा कंप्लीटली। तो देखो हमें क्या करना है, इसको सोल्व करना वैसे मैंने आप लोगों को बता दिया था, लेकिन फिर भी टू की पावर एन माइनस में टू की पावर थ्री एन, राइट। अब आप इसको क्या कर सकते हो, इसको ऐसे लिख लो भाई, टू की फाइव की पावर टू की पावर एन माइनस में टू की पावर थ्री की पावर एन। अब ये हो गया पच्चीस की पावर एन माइनस में दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ की पावर एन। अब यहाँ पे एन क्या है, एन भैया ओड भी हो सकता है, एन भैया इवन भी हो सकता है। ओके जी, हो सकता है। अगर एन ओड होगा तो इसका एक फैक्टर बनेगा, ये फॉर्म बन गई ना, ए की पावर एन माइनस में बी की पावर एन, और इसका जो हमने फॉर्मूला पढ़ा था उसमें फैक्टर क्या बनना था, अगर एन ओड है तो इसका एक फैक्टर बनेगा ए की पावर ए माइनस में बी, तो 25 माइनस में 8 कितना हो जाएगा, 17। ठीक है जी। अगर एन इवन है तो भी इसका एक फैक्टर क्या बनेगा, ए की पावर एन माइनस में बी की पावर एन, और एन इवन है तो इसके दो फैक्टर बन रहे थे, ए माइनस में बी और ए प्लस में बी। कहने की बात ये है कि ए माइनस बी इसमें भी एक फैक्टर बनेगा तो भी क्या आएगा, 17 आएगा। ऑप्शन में क्या है भैया, आठ सात सत्रह, तो सत्रह, ये आंसर हो जाएगा। सीधी सी बात थी और कुछ नहीं करना था, समझ रहे हो। यहाँ पे अगर एन ओड होगा तो भी एक फैक्टर ए माइनस बी बनेगा, एन इवन होगा तो भी एक फैक्टर तो ए माइनस बी बनेगा ही ना, और उन दोनों से एक वैल्यू जरूर आएगी। 25 माइनस में 8 क्या आएगा, 17 तो आएगा, 17 ही पूछा है, एक फैक्टर पूछा ना इन्होंने कि भाई इसका एक फैक्टर कौन सा होगा, तो एक बता दिया हमने। उसके बाद सेकंड क्वेश्चन है, टू की पावर ट्वेंटी माइनस में वन इज डिविजिबल बाई, किससे डिविजिबल होगा, तो इसका सीधा सा रूल है, सोल्व कर दो। टू की पावर ट्वेंटी माइनस में वन, वन की पावर भी ट्वेंटी है, वन की पावर कुछ भी रख लो वन ही आएगा, राइट। अब इसको हम अगर ऐसे सोल्व करें इवन करके, ए की पावर एन माइनस में बी की पावर एन, एन अगर इवन है, एन अगर हमारा इवन है तो इसके फैक्टर बनेंगे ए माइनस में बी, ए प्लस में बी, राइट, बनेंगे, बिल्कुल बनेंगे। लेकिन इससे अगर हम सोल्व करेंगे तो भैया ये तो दो की पावर करे जाओ बीस, बहुत बड़ी वैल्यू आ जाएगी, उसको सोल्व करना तो दिक्कत हो जाएगा। यहाँ पे वैल्यू छोटी पूछी है, तो हम इसको क्या करें, इसको हम थोड़ा छोटा कर लेते हैं। टू की पावर फोर की पावर, टू की पावर फोर इसकी पावर फाइव कर दिया, माइनस में वन की पावर कुछ भी कर लो, फाइव कर लो, फोर कर लो, सेम है वो सेम कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। ये हो गया दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, सोलह की पावर कितनी पाँच, एक की पावर पाँच। अब इसको सोल्व करना थोड़ा इसी ईजी हो गया है। ए की पावर, सॉरी ये क्या फॉर्म बन गई, ए एन माइनस में बी एन, वेयर एन क्या है हमारा ओड नंबर है। इसका रूल क्या था मैंने आपको बताया था, इसका क्या फैक्टर बनेगा ए माइनस में बी, तो सोलह माइनस में कितना आ गया पंद्रह, ये हमारा आंसर।
तो ये चीज़ भी आपको देखनी है क्वेश्चन में, हम इसको कैसे सोल्व करते हैं। बहुत लंबी वैल्यू आती है और लंबी वैल्यू में से बहुत बड़ी लंबी क्या, बहुत बड़ी वैल्यू आती है, उसमें से आप एक माइनस करते तो कोई बड़ी संख्या तो यहाँ पे है ही नहीं। तो आपने यही चीज़ ऑब्जर्व करनी है कि भैया इसको थोड़ा छोटा करो, छोटा करके सोल्व करने की कोशिश करो। उसके बाद ये क्वेश्चन थर्टी वन की पावर ट्वेंटी माइनस में एक हज़ार चौबीस इज़ नॉट डिविजिबल, किन में से डिविजिबल, किससे ये डिविजिबल नहीं है। तो देखो अब इस चीज़ को देखते हुए आपको सबसे पहले दिमाग में ये आना चाहिए कि यार ये कोई एक तो है नहीं कि इसकी पावर आप सेम कर दो। यहाँ पे हमें क्या देखने को मिल रहा है, ये है हमारी ओड संख्या, ये है हमारी इवन संख्या। ये कुछ भी आए, इसकी ये पावर ट्वेंटी, इसको सोल्व करेंगे तो कुछ भी आए वो पावर क्या आएगी, ओड की पावर, जो ओड नंबर है उसकी पावर चाहे आप ओड कर लो चाहे इवन कर लो, भाई जो ये नंबर ओड है इसकी पावर कितनी कर लो, रिजल्ट क्या आएगा, ओड ही आएगा। समझ रहे हो। अब फॉर एग्जांपल थ्री है, थ्री एक ओड नंबर है, इसकी पावर आप टू करो, कितना आया, तीन तीन नौ, इसकी पावर ये इवन करी हमने, अब इसकी पावर ओड करो, तीन तीन और नौ तीन सत्ताईस, है ना। कहने की बात यह है कि ओड नंबर, ओड की पावर, ओड नंबर की पावर कितनी भी कर लो रिजल्ट ओड आएगा। तो हमें पता चल गया यहाँ पे जो वैल्यू आएगी वो आएगी ओड। अच्छा जी, उसके बाद है इवन, इवन वैल्यू है, तो ओड में से इवन जाएगी तो रिजल्ट क्या बनेगा, ओड ही आएगा, राइट, ओड आएगा। अच्छा जी, उसके बाद और ओड नंबर का फैक्टर ओड ही होगा, जो ये ओड नंबर आएगी ना, ओड संख्या आएगी, इसका फैक्टर भी ओड ही होगा, ऐसा नहीं है इवन हो जाएगा, राइट। तो हमें एक बात पता चलेगी, इसको अगर हम सोल्व करेंगे और ये घटाएंगे तो इसका एक फैक्टर, इसका जो फैक्टर होगा वो ओड ही आएगा, जिससे ये पूरा कट जाएगा और रिमाइंडर जीरो आएगा। तो ये भी ओड है, ये भी ओड है, ये भी ओड है, ये एक इवन संख्या है। तो मतलब इसने पूछा क्या क्वेश्चन में, इज नॉट डिविजिबल बाय, ये संख्या किस में से डिविजिबल नहीं, किस में से डिविजिबल नहीं है। तो हमें पता चल गया कि ये संख्या ओड संख्या से तो बिल्कुल कट जाएगी। अब वो ओड संख्या क्या होगी वो हमें नहीं पता है, लेकिन हमें ये पता है कि कट जाएगी, ठीक है। लेकिन इवन है वो इवन से नहीं कटेगी, तो ये हमारा आंसर ठीक हो जाएगी। इससे तो हमें कंप्लीटली पता है कि भैया ये संख्या नहीं कटेगी, ठीक है। अगर इसको आप सोल्व करना चाहो तो ऐसे सोल्व कर सकते हो, टू की power ten is equal to क्या होता है एक हज़ार चौबीस। ये चीज़ आप ध्यान रखा करो, ऐसे आप सोच रहे हो कि एक हज़ार चौबीस को मैं ऐसे निकालूं टू की पावर टेन कर करके, नहीं यार, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो हमें याद रखनी होती है मैथ में ताकि ईजी हो जाए। अच्छा जी, थर्टी वन की पावर कितनी है, ट्वेंटी है ना, तो इसको ऐसे लिख दो और ये हो गया टू की पावर टेन, ठीक है जी। अब तो क्या करना अरे इकतीस का स्क्वायर कितना होता है? नाइन सिक्सटी वन की पावर टेन, टू की पावर टेन, ये बन गया ए की पावर एन माइनस में बी की power n where n is even. और एन जब इवन है तो इसके फैक्टर बनेंगे ए माइनस में बी, ए प्लस में बी। अच्छा जी ठीक है, तो बना दो। नाइन सिक्सटी वन माइनस में करेंगे दो तो कितना आएगा भैया, दो माइनस में करने के बाद इसमें से आ जाएगा ये फाइव नाइन्टी और इसका एक फैक्टर ए प्लस बी कितना आएगा नाइन सिक्सटी थ्री। ठीक है जी, अब ये दो फैक्टर आ गए, इनसे ये कट जाएगी संख्या तो रिमाइंडर जीरो आएगा। लेकिन हमें तो ऑप्शन में ऐसा कुछ नहीं है, इसने तो बोला है। तो हमें एक बात पता है, ये भी ओड है, ये भी ओड है। ओड में से आप निकालो थोड़ा सा और इसको ब्रेक करके देख लो, तीन से कर लो इसको, तीन तीन नौ, तीन दूनी छः, तीन एकम तीन, इसको भी कर लो फिर आ, तीन धाएँ तीस और भैया तीन सात इक्कीस, ठीक है, तीन धाएँ तीस और तीन सात है इक्कीस। अच्छा जी, और क्या, और ज़्यादा इसको ब्रेक करने की ज़रूरत है नहीं, इसको कर लो तीन से ही कर लो, तीन से तो नहीं कटेगा तो और किससे करें इसको, और आप कर सकते हो सात से, एक सौ सैंतीस गुना में सात। कहने की बात यह है कि इसको हमने ब्रेक भी किया तो कोई इवन संख्या नहीं आई, ओड को ब्रेक करोगे तो भैया ओड ही आया है, ये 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 और ओड ही आता है, ठीक है, ये हो गया, ये हो गया। तो यहाँ पे ऑप्शन में हमें ये देखना है कि ये सारी संख्या ओड आई है, ओड तो है यहाँ पे एक सौ सैंतीस भी है, नौ भी कहीं ना, ये तीन तीन नौ भी है, एक सौ सात भी है, लेकिन बत्तीस नहीं है, बत्तीस इवन संख्या ये इससे डिविजिबल नहीं होगी। और क्वेश्चन में यही पूछा है ये संख्या इज़ नॉट डिविजिबल बाई, किससे डिविजिबल नहीं है, तो बत्तीस से। ये मैंने बस आपको सॉल्यूशन दिया इसका। लेकिन शॉर्ट तो यार शॉर्ट ही होता है, शॉर्ट अगर आपको ध्यान है कि किस तरह से आप शॉर्ट क्वेश्चन कर सकते हो बिना ज़्यादा कैलकुलेशन के तो ईजी होता है, ठीक है। उसके बाद ये क्वेश्चन है फोर नाइन्टी की पावर फिफ्टीन है माइनस में one is exactly divisible by, किससे डिविजिबल है, तो इसको करो सोल्व। कैसे करें इसको सोल्व करने का एक सीधा सा फंडा अगर हम अपनाएं, इसको हम ऐसे डायरेक्ट सोल्व करके देखेंगे, इसकी पावर फोर नाइन्टी की पावर फोर्टी नाइन की पावर फिफ्टीन माइनस में वन है, इसको इस एग्जैक्टली डिविजिबल है, किससे डिविजिबल है, इसको हम डायरेक्ट सोल्व करते हैं। तो ये फॉर्म बन गई ए की पावर एन माइनस में बी की पावर एन, और एन क्या है, ओड है, तो फैक्टर क्या बनेगा भैया, एन अगर ओड है तो इसका फैक्टर बनेगा ए माइनस में बी, जिससे ये कम्प्लीटली डिविजिबल है। तो ए माइनस में बी कितना है, फोर्टी नाइन माइनस में एक अड़तालीस, तो अड़तालीस तो ऑप्शन में है ही नहीं। तो अब क्या करें, तो अब इसको, इसकी पावर्स को ना थोड़ा सा छेड़ के देख लो। पावर्स को छेड़ेंगे तो क्या करेंगे, सात की पावर दो की पावर पंद्रह, अच्छा जी माइनस में वन। अब और क्या कर सकते हैं हम, इसको अगर करें तो ये हो गया पंद्रह दूनी तीस माइनस में वन। इसको और क्या सोल्व कर सकते हैं, सात की पावर तीन की पावर दस, इसको भी मैंने ब्रेक कर लिया, दूसरी फॉर्म में बना लिया पावर की में, और एक की पावर जो भी, ठीक है। अब इसको क्या करें, अब इसको आपने कुछ नहीं करना है, सात तीय इक्कीस ना सतु सतु उनचास और सात से मल्टीप्लाई करो, नौ सात तिरसठ, छः सात चौक अट्ठाईस और छः चौंतीस, चार तीन सौ तिरतालीस आ गया, की पावर कितना हो गया टेन और वन की पावर टेन। अब ये हमारी फॉर्म बन गई ए की पावर एन माइनस में बी की पावर एन, वेयर एन हमारा क्या है भैया यहाँ पे इवन है, तो इसके दो फैक्टर बनेंगे, ए माइनस में बी और ए प्लस में बी। अच्छा जी, तो तीन सौ ये हो जाएगा बयालीस और एक फैक्टर बन जाएगा तीन सौ चवालीस, राइट। अब इसके ये तो है नहीं, तो अब क्या करें, इसको देख लो ब्रेक करके, कुछ ना कुछ तो आ ही जाएगा इनमें से। दो से काट लो, चार से काट लो, चार से काटेंगे आठ चौक बत्तीस और फिर बचेगा कितना दो, और चार से काट लो इसको, चार आठ बत्तीस, बच गया कितना दो, चार छः के चौबीस, छियासी आ गया, एक छियासी है इसमें कहीं, छियासी ये है। उसके बाद इसको देख लो ब्रेक करके, आ, तीन से तीन, इसको ब्रेक कर, इसको ब्रेक करके देख लो, तीन से तीन एकम तीन, तीन एकम तीन, तीन चौक बारह, ये आ गया तीन। उसके बाद एक सौ, इसको भी करके देख लो, ये जो एक सौ चौदह है गुना में तीन, इसको करके देख लो भैया, ये तीन से ही करके देख लेते हैं ना, तीन तीन नौ, बच गया कितना दो, तीन आठ चौबीस, है ना। इसको ब्रेक करके देख लो, तीन से तीन तीन नौ, तीन आठ चौबीस, अच्छा जी ये हो गया। इसको भी आप दो से कर लो, दो एकम दो, दो नहीं में अठारह, है ना, उन्नीस से नौ से तीन तीन नौ और छियासी से, छियासी से उन्नीस से बिल्कुल ये संख्या हमारे इसके जो फैक्टर हैं ये ब्रेक करके देखे मैंने, कुछ नहीं, दोबारा से इस क्वेश्चन को फिर यहाँ पे सोल्व कर दूंगा, कुछ नहीं था, ये हमारे फैक्टर आए थे ए माइनस में बी, ए प्लस में बी। इसको मैंने है ना ऐसे डायरेक्ट ऑप्शन में तो था नहीं इतनी बड़ी वैल्यू का कुछ आंसर, तो इसका बेस्ट फैक्टर इसको भी ब्रेक कर लिया, ये हो गया छियासी, और इसको आप कर लो एक सौ चवालीस, एक सौ चौदह गुणा में नौ, एक सौ चौदह गुणा में तीन, ठीक है। और इसको एक सौ चौदह को आप और ब्रेक करोगे, एक सौ चौदह को भी आप ब्रेक कर लो, किस में हो जाएगा ये एक सौ चौदह हो जाएगा तीन गुना में अड़तीस, और अड़तीस ब्रेक हो जाएगा उन्नीस गुना में दो। तो कहने की बात ये है कि उन्नीस से भी छियासी से भी ये इसके फैक्टर से ये कट रहा है, और हमें ऑप्शन में उन्नीस और छियासी गिवन है, तो डी हमारा टिक हो जाएगा। उसके बाद ये क्वेश्चन है six eighty six sixty eight की पावर एन प्लस में one is exactly divisible by twenty three when n is n क्या होगा, तो एन आप बता दो एन क्या होगा। एन सिंपल सी बात है, इसने बोला सिक्सटी एट की पावर एन प्लस में वन, ये ट्वेंटी थ्री से क्या है भैया डिविजिबल है, तो एन बताना है हमने, तो एन बताया जा सकता है, कैसे बताओगे आप, थोड़ा मेरा कैमरा हिल रहा है सॉरी उसके लिए। देखो भाई एन अगर ओड है, ओड ही ले लेते हैं हम, क्योंकि ये संख्या क्या है हमारी ओड है, कहने की बात ये है। तो हमें यहाँ पे n की पावर हम क्या लें, ओड लें, वन ले लिया, थ्री ले लिया, ताकि जो ये संख्या आए इसका एक फैक्टर इसका या तो मल्टीपल हो, ठीक है भाई, कुछ भी आ जाए मल्टीपल में। कहने की बात ये है हमें ये फॉर्म लेनी है कि इसका जो एक फैक्टर आएगा वो ओड निकले। कैसे निकलेगा वो ओड? कहने की बात ये है कि आप देखो 68 प्लस में वन कितना हो जाएगा, 69, और 69 क्या है भैया, ये तो 23 का मल्टीपल है, है ना। तो कहने की बात ये है कि हमें 69 लेके आए नीचे ताकि वो मल्टीपल बन जाए 23 का, या 23 का कोई भी और मल्टीपल बन जाए। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, ये हमें दो वैल्यू दे रखी है, यहीं से स्टार्ट करते हैं कि हम n कैसे निकाल सकते हैं। तो अगर मैं n की पावर ओड लेता हूं तो ये फॉर्म बन जाएगी a की पावर n plus में b की पावर n, n हमारा ओड है। तो इसका मैंने आपको क्या फॉर्मूला बताया था, तो इसका फैक्टर क्या बताया था, फॉर्मूला तो क्या था, तो इसका फैक्टर क्या होगा, फैक्टर होगा a plus में b, right. तो 68 प्लस में 1 करोगे 69 आ गया, 69 23 का मल्टीपल है, तीन ट्वेंटी थ्री इंटू में 369 आ जाएगा। तो कहने की बात यह है 68 की पावर ओड होगी प्लस में 1 की पावर ओड होगी, इसका एक फैक्टर बनेगा a plus b, a plus b बोले तो 69, और 69 से ये संख्या कंप्लीटली डिवाइड होगी, रिमाइंडर जीरो आएगा। और इसने बोला अगर ये 23 से डिविजिबल हो तो 23 से भी डिविजिबल कर लो, क्योंकि ट्वेंटी, 69 23 का एक मल्टीपल है, तो 23 से भी डिवाइड करेंगे तो भी रिमाइंडर जीरो आएगा, समझ रहे हो। तो यहाँ पे ऑप्शन में क्या है, एनी नेचुरल नंबर नहीं, ओड नंबर, एन हमारा ओड नंबर होगा, ये हमारा आंसर होगा। होप गाइज इस वीडियो में आपको थोड़ा बहुत भी बेसिक्स आइडिया हुआ होगा इन क्वेश्चन का। Thank you for watching this video. Video आपको ठीक लगी तो लाइक करना, चैनल पे नए हो तो गाइज सब्सक्राइब।